GSTR 9 या GSTR 9C आपके ऊपर एप्लीकेबल है या नहीं है, सिर्फ दो मिनट में आप जानेंगे हमारे इस वीडियो में। आप भी चाहते हैं इस प्रकार की information यदि अपने दोस्तों को, अपने क्लाइंटों को शेयर करना, तो आप हमें तुरंत कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। चलिए बात करते हैं GSTR 9 और 9C में क्या डिफरेंस हो सकता है या किसके ऊपर एप्लीकेबल है। चलिए इसके बारे में ब्रीफ जानते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं GSTR 9 की। GSTR 9 is a return form, यानी सबसे पहले तो आपको ये ध्यान रखना है कि GSTR 9 जो है ना वो एक रिटर्न फाइलिंग फॉर्म है और GSTR 9C is a reconciliation statement. तो ये अगर हम लीगली बात करें तो GSTR 9C कोई फॉर्म नहीं है, ये एक रिकंसिलेशन स्टेटमेंट है। अच्छा, GSTR 9 has 6 parts. GSTR 9 के 6 पार्ट्स हैं, 6 भागों में वो GSTR 9 भरी जाती है। और GSTR 9C has part A and part B, इसके अंदर पार्ट ए और पार्ट बी होती है। चलिए अगला, to be filed by registered tax payer under GST. Obvious सी बात है कि जो रजिस्टर्ड टैक्स पेयर होगा वही इनको फाइल करेगा, चाहे वो GSTR 9 है, वो GSTR 9C है। अनरजिस्टर्ड पर्सन को GSTR 9 और 9C file करने की जरूरत नहीं होती। अब हम बात करते हैं GSTR 9 की, कि ये ऑप्शनल है for the turnover up to 2 crore. जिनकी टर्नओवर 2 करोड़ रुपए तक है उनके लिए ये ऑप्शनल है, यानी कि वही उनकी मर्जी है वो इसे भरें या ना भरें। लेकिन हाँ, जिनकी टर्नओवर 2 करोड़ रुपए से ज्यादा है उनके लिए ये मैंडेटरी है, उनके लिए जरूरी है कि वो इस फॉर्म को फाइल करें। अगर हम GSTR 9C की बात करते हैं तो जैसे कि 9 के अंदर जो लिमिट दे रखी है वो 2 करोड़ की है, यानी 2 करोड़ से ऊपर वालों के लिए मैंडेटरी है। लेकिन जो 9C है ना वो 5 करोड़ की लिमिट है, यानी कि 2 करोड़ से कम यदि है तब तो भरनी ही नहीं है। अगर 2 करोड़ रुपए से ज्यादा है, 5 करोड़ रुपए से कम है तो आपके लिए ऑप्शनल है, और यदि 5 करोड़ रुपए से ज्यादा है तो ये मैंडेटरी हो जाती है। अब GSTR 9 और 9C भाई दोनों ही केस में रजिस्टर्ड जो टैक्स पेयर है वो साइन करता है। ये पार्ट मैं क्यों बोल रहा हूँ, वो इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि पहले 9C को चार्टर्ड अकाउंटेंट से ऑडिटेड साइन चाहिए होते थे, उसमें सीए के भी सिग्नेचर लगते थे, लेकिन अब ऐसा नहीं है। चाहे वो GSTR 9 है और 9C है, दोनों ही असेसी खुद अपने डीएससी लगा करके फाइल करेगा। इनकी ड्यू डेट्स की बात करते हैं तो ड्यू डेट्स दोनों की 31 दिसंबर है, 31 दिसंबर दोनों है, 31 दिसंबर 2022 यदि हम बात करें फाइनेंशियल ईयर 21-22 की। और लेट फीस, लेट फीस 200 रुपए पर डे की है। जी हाँ, चाहे आप 9C अगर आपके ऊपर एप्लीकेबल होती है तो आपको 200 रुपए पर डे की लेट फीस देनी होगी, जो कि मैक्सिमम है 0.25% ऑफ टैक्सेबल टर्नओवर। तो फॉर एग्जांपल यदि किसी की टर्नओवर 100 करोड़ रुपए है तो 200 रुपए पर डे की लेट फीस लगेगी, जो लेकिन उसकी मैक्सिमम जो लेट फीस जो जा सकती है वो जा सकती है 100 करोड़ का पॉइंट टू फाइव परसेंट, यानी कि कितना हो गया 25 लाख रुपए तक। जी हाँ, इतनी हैवी भी लेट फीस हो सकती है। और GST 9 की बात करें तो वो भी सेम बात है कि भाई दो सौ रुपए पर डे की और मैक्सिमम है point two five percent of taxable turnover. तो 9 और नाइन सी दोनों की अलग अलग है दो दो सौ रुपए की लेट फीस। यदि आपने 9 नहीं भरा और आपको 9 और नाइन सी दोनों भरने थे, आपने 9 नहीं भरा तो ऑब्वियसली बात आप नाइन सी भी नहीं भर पाओगे, तो इसका मतलब आपको चार सौ रुपए पर डे की लेट फाइलिंग फीस देनी होगी। तो दोस्तों ये था ब्रीफ GST 9 और नाइन सी के बारे में। आई थिंक अब आपको क्लियर हो गया होगा और यदि आपके किसी क्लाइंट के ऊपर ये एप्लीकेबल होता है तो आप आ, तुरंत उसकी GST 9 या नाइन सी को फाइल करवा दें। ये जानकारी आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और हाँ, यदि चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो तुरंत सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।